नमस्कार, आज हम सर Richard Steele के निबंध Recollections of Childhood को Hindi में पढ़ेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। रिकलेक्शंस मीन्स यादें या संस्मरण, ऑफ चाइल्डहुड बचपन के। तो Recollections of Childhood का तात्पर्य हुआ बचपन की यादें या बचपन के संस्मरण। There are those, वो होते हैं, यानी कुछ लोग ऐसे होते हैं एमंग मैनकाइंड, मनुष्यों के बीच में, who can enjoy, जो आनंद नहीं ले पाते। नो लगा हुआ है ना आगे, who can enjoy जो आनंद ले पाते हैं, लेकिन क्योंकि आगे नो लगा हुआ है, जो कि आनंद नहीं ले पाते हैं। नो रेलिश, रेलिश का मतलब स्वाद, किसी भी स्वाद का आनंद नहीं ले पाते हैं। ऑफ their being, अपने अस्तित्व के, बीइंग मीन्स अस्तित्व, अपने अस्तित्व के किसी भी स्वाद का आनंद नहीं ले पाते हैं। एक्सेप्ट, सिवाय, the world is made acquainted with all that relates to them, सिवाय इसके, एक्सेप्ट that, सिवाय इसके कि the world is made acquainted, दुनिया से वो परिचित होते हैं, acquainted with all that relates to him, वो सब कुछ, ऑल that वो सब कुछ जो उनसे संबंधित है, यानी उनको सिर्फ वो दिखाई देता है जो उनसे संबंधित है। एंड थिंक, और वो सोचते हैं, एवरीथिंग लॉस्ट, उस हर चीज को खोया हुआ, that passes unobserved, जो उनको दिखाई नहीं देती है, यानी सामने जो दिखाई दे रहा है बस वही उनकी दुनिया होती है, और जो दिखाई नहीं दे रहा है वो उसको खोया हुआ समझ लेते हैं। And think everything lost, lost means खोया हुआ, तो हर उस चीज को वो खोया हुआ मान लेते हैं जो उन्हें दिखाई नहीं देती है। That passes unobserved, unobserved दिखाई न देना। But others find a solid delight, लेकिन दूसरे कुछ लोग ऐसे होते हैं, बट अदर्स दूसरे कुछ लोग, फाइंड जो प्राप्त करते हैं, a solid delight, solid means ठोस, delight Anand. In stealing by the crowd, stealing by the crowd, steal means तो चुराना होता है और क्राउड भीड़, लेकिन भीड़ से क्या चुराना, मतलब यहाँ इसका तात्पर्य है भीड़ से अलग होना। भीड़ से, स्टीलिंग बाय the crowd का तात्पर्य हुआ भीड़ से अलग होना। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें सॉलिड डिलाइट, अच्छा खूब आनंद मिलता है भीड़ से अलग होने में। And modelling their life, modelling means प्रारूप देना, तो अपने जीवन को प्रारूप देने में आफ्टर सच अ मैनर, इस तरीके से, एज इज़ मच एबव, जो कि बहुत ऊपर होता है। The approbation and the practice of the vulgar. Approbation का मतलब होता है कथनी और प्रैक्टिस का मतलब होता है करनी। ऑफ द वल्गर मीन्स असभ्य लोग, सामान्य लोग, तुच्छ लोग। तो कुछ लोग अपने जीवन को इस तरीके से ढालते हैं कि that as much above the approbation as the practice of the vulgar, कि वो जो वल्गर लोग हैं, जो सामान्य लोग हैं, जो तुच्छ लोग हैं, उनकी एप्रोवेशन यानी कथनी और प्रैक्टिस करनी, उनकी कथनी और करनी से काफ़ी ऊपर होता है। कुछ लोगों का जीवन सामान्य लोगों के जीवन से काफ़ी ऊपर होता है। लाइफ बीइंग टू शॉर्ट, जीवन इतना छोटा है, टू गिव इंस्टेंसेस, उदाहरण देने के लिए, कि उदाहरण नहीं दिए जा सकते, इंस्टेंसेस उदाहरण। ग्रेट एनफ, पर्याप्त महान, ऑफ ट्रू फ्रेंडशिप, वास्तविक दोस्ती के, वास्तविक मित्रता के, और गुडविल, या फिर गुडविल क्या होती है, शुभेच्छा के, दूसरों के लिए हम गुडविल रखते हैं तो शुभेच्छा के। सम सेजेस, कुछ सेजेस कौन होते हैं, संत लोग, अच्छे लोग, भले लोग। Some sages have thought it pious, कुछ भले लोगों ने इसको पवित्र माना है। किसको पवित्र माना है? टू प्रिजर्व, सुरक्षित रखना, अ सर्टेन रिवरेंस, कुछ सर्टेन मीन्स निश्चित, रिवरेंस मीन्स सम्मान, फॉर द नेम्स, उन नामों के लिए, ऑफ their deceased friends, जो उनके गुजरे हुए मित्र हैं। डिसीज्ड मीन्स जो मर गए, जो इस दुनिया से चले गए, फ्रेंड्स मित्र। तो जो मित्र इस दुनिया से जा चुके हैं, गुजर चुके हैं, उनके लिए सम्मान रखना लोगों, कुछ लोगों ने कहा है कि ये बड़ी पवित्र चीज़ है। एंड हैव विड्रॉन देमसेल्व्स, और उन्होंने क्या किया है, विड्रॉन। विड्रॉ मीन्स होता है दूर कर लेना, अलग कर लेना, देमसेल्व्स अपने आप को, from the rest of the world. Rest का मतलब, the rest का मतलब होता है शेष, बचा हुआ, बाकी। From the rest of the world, बाकी संसार से उन्होंने अपने आप को दूर कर लिया बाकी संसार से। From the rest of the world at certain seasons, at certain seasons कुछ निश्चित अवसरों पर। To commemorate, to commemorate means याद करने के लिए। इन देयर थॉट्स, अपने विचारों में, अपनी दुआओं में।
सच ऑफ their acquaintance, अपने उन परिचितों को, who have gone before them, who have gone जो जा चुके हैं, बिफोर देम उनसे पहले, आउट ऑफ दिस लाइफ इस जीवन से दूर। थोड़े सेंटेंसेस बड़े-बड़े हैं, लेकिन अगर आप दो बार पढ़ेंगे तो सेंटेंस क्लियर हो जाता है। एंड इंडीड, और वास्तव में, when we are advanced in years, when we are advanced जब हम आगे बढ़ जाते हैं, एडवांस्ड इन ईयर्स वर्षों में आगे बढ़ जाते हैं, मतलब थोड़े जब हम वयस्क हो जाते हैं, हम थोड़े बूढ़े हो जाते हैं, there is not a more pleasing entertainment, more pleasing ज़्यादा सुखद, एंटरटेनमेंट मनोरंजन, तब कोई और ज़्यादा सुखद मनोरंजन नहीं होता, देन टू रिकलेक्ट बजाय याद करने के, टू रिकलेक्ट मीन्स याद करने से, in a gloomy moment, gloomy उदासी से भरा हुआ, मोमेंट क्षण, तो उदासी के क्षणों में, द मैनी उन बहुत से लोगों को, we have parted with, part with का मतलब होता है बिछड़ना, जिनसे हम बिछड़ चुके हैं। दैट हैव बीन, जो हैव बीन जो रहे हैं, डियर मीन्स प्रिय, एंड एग्रीएबल और पसंदीदा, टू अस हमारे लिए, वो लोग जो हमारे प्रिय रहे हैं और हमारे पसंदीदा रहे हैं। And to cast a melancholy thought और टू, मेलनकली होता है उदासी से भरा हुआ थॉट विचार, तो एक या दो विचार अभिव्यक्त करना, उदासी भरे विचार अभिव्यक्त करना, आफ्टर दोज उन लोगों के बारे में, विद हुम जिनके साथ, परहैप्स शायद, वी हैव इंडल्ज्ड हमने, अ, रखा है, इंडल्ज का मतलब होता है व्यस्त रखना, हमने व्यस्त रखा है आरसेल्व्स अपने आप को, इन होल नाइट्स पूरी पूरी रातों में, होल मीन्स पूरी, नाइट्स रातों में, ऑफ मर्थ एंड जॉलिटी, मर्थ का मतलब भी खुशी होता है और जॉलिटी मीन्स ये भी आनंद होता है, तो हँसी हँसी खुशी की रातों में जिनके साथ हमने उन-, अपने आप को व्यस्त रखा है।
विद सच इंक्लिनेशंस, इंक्लिनेशन होता है इरादा, ऐसे ही इरादों के साथ, इन my heart, अपने हृदय में, ऐसे ही इरादे लेकर अपने हृदय में, I went, मैं गया, to my closet. Closet means वैसे अलमारी भी होती है, एक छोटा कमरा भी होता है, तो मैं अपने, अ, उस छोटे से कमरे में गया। यस्टरडे, कल, इन द इवनिंग, शाम को, एंड रिजॉल्व्ड, रिजॉल्व मीन्स निश्चित करना, तो मैंने निश्चय किया टू बी सोरोफुल, दुख मनाने का, अपॉन विच ओकेजन, उस अवसर पर, I could not but look with disdain, मैं I could not but look with disdain का मतलब होता है तिरस्कार या नफरत, मैं तिरस्कार से देखे बिना नहीं रह सका। I could not but look with disdain मतलब मैं तिरस्कार से देखे बिना नहीं रह सका। किसको? अपॉन my self, अपने आप को। दैट के दो ऑल द रीजंस, यद्यपि बहुत सारे कारण, which I had to lament, जो कि विच आई हैड जो मेरे पास थे, टू लेमेंट मीन्स विलाप करने के, the loss of many of my friends, the loss means खोना या मृत्यु, of many of my friends, मेरे बहुत सारे मित्रों की, are now forcible, are now as forcible, तो वो बहुत सारे कारण आज भी एज फोर्सिबल उतने ही, अ, ताकतवर हैं। फोर्सिबल मीन्स ताकतवर, तो वो ऑल द रीजंस, वो सारे कारण आज भी उतने ही ताकतवर हैं, as at the moment of their departure, जो उस पल थे जब उन-, वो विदा हुए थे, यानी डिपार्चर, अ, विदाई उनकी हुई थी, यानी जब उनकी मृत्यु हुई थी, तो अब उनकी मृत्यु पर विलाप करने के जितने, अ, ताकतवर कारण मेरे पास थे, आज भी हैं वही ताकतवर कारण, वही सारे कारण आज भी हैं। Yet did not my heart swell, yet फिर भी, did not my heart swell, मेरा हृदय नहीं भरता, विद द सेम सॉरो, उसी दुख से, विच आई फेल्ट, जो मैंने महसूस किया था, एट द टाइम, उस समय, यानी उनकी मृत्यु के समय जो दुख मैंने महसूस किया था वो आज मेरे हृदय में नहीं भरता, नहीं आता, नहीं पैदा होता, जबकि कारण वही है आज भी उनकी, मेरे पास दुखी होने के कारण आज भी वही है। बट I could, लेकिन मैं कर सकता था, I could मैं कर सकता था, विदाउट टीयर्स, आंसुओं के बिना, मैं आंसुओं के बिना कर सकता था। क्या कर सकता था? रिफ्लेक्ट अपॉन, रिफ्लेक्ट मीन्स विचार करना, मंथन करना, चिंतन करना। तो मैं बिना आंसुओं के विचार कर सकता था, मंथन कर सकता था, चिंतन कर सकता था। Upon many pleasing adventures, many बहुत सारे, प्लीजिंग आनंददायक, एडवेंचर्स साहसिक कार्य। मैं उन बहुत सारे आनंददायक साहसिक कार्यों पर विचार कर सकता था जो कि I have had, मैंने किए थे, विद सम, उनमें से कुछ के साथ। Who have long been blended, जो कि लंबे समय पहले, ब्लेंडेड मीन्स मिल चुके हैं, विद कॉमन अर्थ, सामान्य मिट्टी में, यानी जो बहुत पहले सामान्य मिट्टी में मिल चुके हैं का मतलब जो बहुत पहले दफन हो चुके हैं, बहुत पहले मृत्यु को प्राप्त हो चुके हैं। दो यद्यपि it is by the benefit of nature, it is by the benefit of nature, benefit means लाभ, ऑफ नेचर प्रकृति का, ये प्रकृति का लाभ है। दैट के लेंथ ऑफ टाइम, समय की लंबाई, समय की दूरी, समय का गुजरना, दस इस प्रकार ब्लॉट्स आउट मीन्स मिटा देता है। The violence of afflictions, violence means तीव्रता, ऑफ एफ्लिक्शंस दुखों की, कष्टों की, यानी समय के साथ जो हमारे दुख हैं उनकी तीव्रता कम होती जाती है। किसी की मृत्यु जिस वक्त होती है तो हम बहुत दुखी होते हैं, हमारे किसी प्रियजन की मृत्यु होती है तो हम बहुत दुखी होते हैं, लेकिन समय गुजरने के साथ हमारे दुख की तीव्रता कम होती जाती है। तो blots out the violence of afflictions, यानी दुख की तीव्रता समय का गुजरना कम कर देता है। यट फिर भी, with tempers too much given to pleasure, with tempers, tempers, temper का मतलब होता है स्वभाव, स्वभाव too much given to pleasure, too much का मतलब होता है बहुत ज़्यादा। कुछ लोगों का स्वभाव होता है जो कि बहुत ज़्यादा गिवन टू मीन्स अभ्यस्त होते हैं, आदि होते हैं प्लेजर आनंद के। इट इज़ ऑलमोस्ट नेसेसरी, उनके लिए ये ऑलमोस्ट लगभग नेसेसरी आवश्यक होता है टू रिवाइव, रिवाइव का मतलब होता है पुनर्जीवित करना, to revive the old places of grief, old प्राचीन, पुराने, प्लेसेस ऑफ ग्रीफ दुख के स्थान, दुख की चीज़ें, यानी उनको याद दिलाना ज़रूरी होता है इन आर मेमोरी, हमारी स्मृति में, यानी हमें अपनी स्मृति में लाना ज़रूरी हो जाता है दुख के कारणों को, दुख की चीज़ों को, दुख की घटनाओं को, the old places of grief, पुरानी घटनाओं को जो कि दुख से भरी हुई हैं। एंड पॉन्डर, पॉन्डर का मतलब होता है विचार करना, और विचार करना स्टेप बाय स्टेप, कदम दर कदम, ऑन पास्ट लाइफ, अतीत के जीवन पर, गुजरे हुए जीवन पर। टू लीड मीन्स ले जाना, द माइंड मस्तिष्क को, into that sobriety, sobriety means सौम्यता, उस सौम्यता की ओर, ऑफ थॉट विचारों की, विच पोइजेस, विच जो के, पोइजेस, पोइज मतलब होता है संतुलन बनाना, संतुलित करना, पोइजेस द हार्ट जो हमारे हृदय को संतुलित करती है, एंड मेक्स इट बीट और उसको धड़काती है। Makes it beat, beat means धड़कना, और मेक्स, मेक के साथ जब कोई सेंटेंस बनता है तो धड़काना, करवाना, तो एंड मेक्स इट बीट और उसको धड़काती है, with due time, due means उचित, उचित समय के साथ, विदाउट बीइंग क्विकन्ड, विदाउट बिना, बीइंग क्विकन्ड, क्विक मीन्स तीव्र करना, क्विकन मीन्स तीव्र करना, बिना उसको तीव्र किए, विद डिजायर इच्छाओं के साथ, और रिटार्डेड और बिना उसको मंद किए, रिटार्ड ये क्विकन का अपोजिट है, रिटार्ड मीन्स धीमा करना, मंदा करना, और रिटार्डेड विद डेस्पेयर और उसको निराशा से धीमा किए बिना, from its proper and equal motion, इसकी प्रॉपर मीन्स उचित, एंड इक्वल और सामान्य मोशन गति, उसकी उचित और सामान्य गति से, ना तो धीमा करना और ना ही तेज करना, उसको उसकी सामान्य गति से धड़काना। When we wind up a clock, when जब, वी वाइंड अप हम चाबी भरते हैं या फिर ठीक करते हैं, समय मिलाते हैं, अ क्लॉक एक घड़ी का, that is out of order जो कि ख़राब पड़ी हो, उसको जब हम ठीक करते हैं या जब उसका समय मिलाते हैं या जब उसको चाबी देते हैं, to make it go well उसको सही चलाने के लिए, फॉर द फ्यूचर भविष्य में, भविष्य में उसको सही चलाने के लिए जब हम किसी ख़राब घड़ी को चाबी भरते हैं या उसको ठीक करते हैं तो we do not immediately set the hand to the present instant.
तब हम क्या करते हैं? We do not immediately set immediately means तुरंत। तो हम तुरंत ही सेट नहीं करते। सेट करते मतलब स्थापित करते, हम तुरंत ही स्थापित नहीं करते, हम तुरंत ही सेट नहीं करते। The hand hand का मतलब सुई, जो घड़ी की सुई है क्लॉक की, उसकी सुई को to the present instant present instant means वर्तमान का जो समय है। आपके पास कोई घड़ी हो और जो बंद हो गई हो, आप या फिर आप थोड़ी देर के लिए बंद करके खुद करके देखिएगा, घड़ी को बंद कर दीजिएगा और फिर देखिएगा एक दिन बाद उसको चलाइएगा तो आप जब उसका टाइम सेट करेंगे तो एक बार आपको उसको पूरा डायल घुमाना पड़ेगा, पूरे डायल पर घुमाना पड़ेगा, तब आप समय सेट कर पाएँगे। तो वो यही बात कह रहा है लेखक कि हम क्या करते हैं, we do not immediately set the hand, हम तुरंत ही सुई को सेट नहीं करते टू the present instant, वर्तमान समय पर, बट बल्कि we make it strike round of all its hours, हम इसको घुमाते हैं चारों ओर, इसके सारे घंटों की ओर, यानी बारह घंटे उसमें होते हैं घड़ी में, तो उन पूरे बारह घंटों की ओर उसको गोल गोल घुमाते हैं हम, उसके बाद ही टाइम सेट करते हैं। बिफोर it can recover, इससे पहले कि ये रिकवर मीन्स पुनः प्राप्त कर सके, द रेगुलरिटी, रेगुलरिटी निरंतरता ऑफ इट्स टाइम, अपने समय की। सच थॉट I, ऐसा ही मैंने सोचा, शैल बी माय मेथड, मेरा तरीका होगा, दिस इवनिंग, आज की शाम, एंड और since it is that day of the year, since means क्योंकि, इट इज दैट डे ये वो दिन है, ऑफ द ईयर साल का, विच जो कि आई डेडिकेट मैं समर्पित करता हूँ, टू द मेमोरी याद को, स्मृति को, of such in another life ऐसे दूसरे जीवन के प्रति, एज आई मच डिलाइटेड जिनमें मैंने बहुत आनंद लिया था, व्हेन लिविंग जब वो जिंदा थे। एन आवर और टू एक या दो घंटे, शैल बी सेक्रेड पवित्र होंगे, टू सॉरो यदि दुख मनाया जाए, दुख मनाने के लिए, एंड देयर मेमोरी और उनकी स्मृति के लिए, while I run over all the melancholy circumstances of this kind which have occurred to me in my whole life.
वाइल जबकि आई रन ओवर मैं गुजरता हूँ all the melancholy circumstances melancholy दुख से परिपूर्ण, दुख से भरी हुई सर्कमस्टांसेस परिस्थितियाँ ऑफ this kind इसी प्रकार की which have occurred जो आई हैं टू मी मेरे सामने इन my whole life मेरे संपूर्ण जीवन में। The first sense of sorrow first पहला सेंस ऑफ सॉरो दुख का आभास। I ever knew जो मुझे कभी हुआ वॉज वो था अपॉन द डेथ मृत्यु पर। किसकी मृत्यु पर? ऑफ my father मेरे पिता की। एट विच टाइम जिस समय I was not quite five years of age मैं पूरा पाँच साल की उम्र का भी नहीं था। बट वॉज रादर अमेज्ड लेकिन मैं अपेक्षाकृत अमेज्ड मीन्स आश्चर्यचकित था at what all the house meant कि ये जो पूरे घर में हो रहा है उसका तात्पर्य क्या है। Then possessed with a real understanding बजाय पजेस्ड रखने के विद अ रियल अंडरस्टैंडिंग वास्तविक समझ why nobody was willing to play with me कि मेरे साथ कोई खेल क्यों नहीं रहा है। I remember मुझे याद है I went into the room मैं गया था उस कमरे में वेयर his body ले जहाँ उनका शरीर लेटा हुआ था, रखा हुआ था। एंड my mother और मेरी माँ सेट बैठी हुई थी वीपिंग अलोन अकेली रोती हुई बाय it इसके पास। I had my battledore मेरा बैटलडोर आप कह सकते हैं एक रैकेट है या एक बल्ला, तो मेरा बल्ला था इन my hand मेरे हाथ में and fell a beating fell a beating मतलब और मैं पीटने लगा the coffin ताबूत को। कॉफिन वो ताबूत एक बक्सा होता है जिसमें कि मृत शरीर को रखा जाता है, तो मैं उस ताबूत को पीटने लगा एंड कॉलिंग पापा और पापा को पुकारने लगा। फॉर I know not क्योंकि मैं नहीं जानता हाउ कैसे I had some slight idea मेरे दिमाग में एक हल्का सा विचार आ गया था। क्या विचार आ गया था? That he was locked up there कि मेरे पिताजी को उसमें किसी ने लॉक कर दिया है, उसमें बंद कर दिया है।
My mother caught me मेरी माँ ने मुझको पकड़ा इन हर आर्म्स अपनी बाहों में and transported beyond all patience of the silent grief. And transported और मुझे ले गई beyond all patience of the silent grief अपने सारे साइलेंट मीन्स शांत ग्रीफ दुख पेशेंस धैर्य। अपने सारे दुख और शांत और धैर्य के साथ वो मुझे ले गई। She was before in जो कि वो पहले उसमें थी, यानी पहले वो जिस दुख में थी उसके परे मुझे ले गई। She almost smothered me उसने लगभग मुझे दबा लिया। इन हर एम्ब्रेसेस अपने आगोश में, अपने आलिंगन में, उस माँ ने मुझको अपने आलिंगन में भर लिया। एंड टोल्ड मी और मुझे बताया in a flood of tears आंसुओं की एक बाढ़ के साथ। पापा could not hear me कि पापा मुझे नहीं सुन सकते। And would play with me no more और अब कभी वो मेरे साथ नहीं खेलेंगे। For they were going to put क्योंकि वो लोग उनको रखने जा रहे थे हिम अंडर ग्राउंड उन, उनको ज़मीन के नीचे क्योंकि लोग उनको ज़मीन के नीचे दबाने जा रहे थे। वेंस वेंस का मतलब जहाँ से। He could never come to us again वो फिर कभी हमारे पास नहीं आ पाएँगे। She was a very beautiful woman वो एक बहुत खूबसूरत महिला थी of a noble spirit noble श्रेष्ठ स्पिरिट स्वभाव की, श्रेष्ठ स्वभाव वाली। And there was a dignity in और डिग्निटी का मतलब एक सौम्यता थी सौम्यता थी इन हर ग्रीफ उसके दुख में amidst all the wildness amidst का मतलब बीच में of all the wildness wildness होता है जंगलीपन, और जंगलीपन होता है जब कोई चीज़ नियंत्रित नहीं होती तो अनियंत्रित ऑफ़ हर ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट का मतलब है भावना, तीव्र भावना। तो उसकी अनियंत्रित तीव्र भावना के बीच भी उसका जो दुख था उसमें एक सौम्यता थी। ट्रांसपोर्ट का मतलब यहाँ यातायात नहीं है, ट्रांसपोर्ट का मतलब है यहाँ तीव्र भावना, और वाइल्डनेस मीन्स अनियंत्रितता, उसकी तीव्र भावना की अनियंत्रितता।
विच जो के मी थॉट मुझे लगता है struck me with an instinct of sorrow struck me उसने मेरे ऊपर आघात किया। With an instinct of sorrow instinct होती है एक भावना, एक आदत ऑफ़ सौरो दुख की, यानी मेरे अंदर दुख की एक आदत पैदा कर दी। उसने जो आघात किया उस दुख ने मेरे ऊपर तो मेरे अंदर एक दुख की आदत पैदा कर दी। दैट जो कि before I was sensible of sensible means समझदार होना। तो मैं बिफोर इससे पहले इससे पहले कि मैं उसको समझ पाता what it was to grieve कि दुख करना क्या होता है, दुखी होना क्या होता है seized my very soul seized means जकड़ लिया, उस दुख की आदत ने जकड़ लिया my very soul मेरी पूरी आत्मा को। एंड हैज़ मेड पिटी और उसने बना दिया है हैज़ मेड बना दिया है पिटी दया को द वीकनेस कमज़ोरी ऑफ़ my heart मेरे हृदय की एवर सिंस तभी से। The mind in infancy is mind मस्तिष्क इन इन्फेंसी मीन्स बचपन में इज़ होता है। मी थिंक्स मुझे लगता है। मुझे लगता है कि मस्तिष्क बचपन में होता है। कैसा होता है? लाइक the body शरीर की तरह। किसके शरीर की तरह? इन एम्ब्रियो भ्रूण के। एम्ब्रियो क्या होता है? भ्रूण। जब बच्चा अपनी माता के गर्भ में होता है तो <clears throat> उसका, उस शरीर को बोला जाता है एम्ब्रियो, भ्रूण, और वो बहुत कमज़ोर होता है और बहुत नाजुक होता है। तो वैसे ही लेखक का मानना है the mind in infancy is मस्तिष्क बचपन में होता है like the body in embryo जैसे कि शरीर भ्रूण में होता है। And receives impressions receives means प्राप्त करता है इंप्रेशंस प्रभाव सो फोर्सिबल इतने ताकतवर, यानी बचपन में दिमाग पर जो प्रभाव पड़ते हैं वो इतने ताकतवर होते हैं दैट के they are वो होते हैं एज हार्ड इतने मुश्किल to be removed means remove means मिटाना। तो वो मिटाने में इतने कठोर होते हैं बाय रीजन तर्क के द्वारा, यानी उनको तर्क के द्वारा नहीं मिटाया जा सकता।
वो इतने कठोर होते हैं, इतने ताकतवर होते हैं। एज एनी मार्क, जैसे कि कोई चिन्ह हो, with which a child is born, जिसके साथ बच्चा पैदा हुआ हो। बर्थ मार्क होते हैं ना कुछ लोगों के शरीर पर, तो जैसे उनको हटाना मुश्किल होता है बर्थ मार्क जो जिन निशानों को लेकर हम पैदा होते हैं, वैसे ही बचपन में जो प्रभाव मस्तिष्क पर पड़ते हैं उनको हटाना नामुमकिन होता है। Is born is to be taken away, यानी उनको नहीं हटाया जा सकता by any future application. By any future application, किसी भी फ्यूचर भविष्य के एप्लीकेशन कोशिश के द्वारा, भविष्य की किसी भी कोशिश के द्वारा, भविष्य के किसी भी प्रभाव के द्वारा उस बर्थ मार्क को, उस जन्मजात चिन्ह को नहीं मिटाया जा सकता। वैसे ही बचपन में जो मस्तिष्क पर प्रभाव पड़ते हैं वो भी इतने शक्तिशाली होते हैं कि उनको भविष्य में नहीं मिटाया जा सकता। हेंस it is, अतः ऐसा है, that good nature, good nature means अच्छी प्रकृति, कि अच्छी प्रकृति इन मी, मेरे अंदर, is no merit, कोई मेरिट नहीं है, कोई सद्गुण नहीं है, बट बल्कि having been so frequently overwhelmed, having been so frequently, frequently मतलब बार बार, इतना ज्यादा बार बार, ओवरवेल्म्ड, ओवरवेल्म्ड हो जा होता है भावनाओं से भर जाना, भाव विह्वल हो जाना। तो बार बार मैं इतना भाव विह्वल हुआ हूं विद हर टीयर्स, उसके आंसुओं से, किसके आंसुओं से? अपनी माँ के आंसुओं से। बिफोर I knew, इससे पहले कि मैं जानता, the cause of any affliction, affliction दुख, किसी भी दुख का कारण, और could draw defences, या फिर ड्रॉ डिफेंसेस या एक प्रतिरक्षा प्रणाली में विकसित कर पाता, फ्रॉम my own judgement, अपने स्वयं के जजमेंट मीन्स विवेक से। आई इम्बाइब्ड, मैंने इम्बाइब्ड मीन्स आत्मसात कर लिया, कमिजरेशन कष्ट को, रिमोर्स दुख को, एंड एन अनमैनली जेंटलनेस, और एक अनमैनली मीन्स जो पुरुषों के लिए उचित नहीं होती, पुरुषोचित नहीं होती, वैसी जेंटलनेस कोमलता। तो मेरे हृदय में ऐसी कोमलता उत्पन्न हो गई, जेंटलनेस ऑफ माइंड, मस्तिष्क में, कि जो पुरुषों के लिए उचित नहीं होती।
Which has एनस्नेयर्ड जिसने के एनस्नेयर्ड स्नेयर होता है जाल। तो एनस्नेयर्ड मी मीन्स मुझको जाल में अपने में जकड़ लिया है, एक कोमलता ने मुझको जकड़ लिया है। Into ten thousand calamities ten thousand दसियों हज़ार कैलेमिटीज कष्ट। यानी वो जो कोमलता मेरे अंदर विकसित हो गई है बार बार अपने माँ के आंसुओं को देखकर उसने मुझे अनगिनत कष्टों में जकड़ लिया है। एंड फ्रॉम वेंस और वेंस मीन्स वहीं से वहीं से I can reap no advantage reap means होता है फ़सल काटना एडवांटेज मीन्स फ़ायदा, लाभ। तो वहाँ से मुझे लाभ तो कोई नहीं मिला, लाभ की कोई फ़सल मैंने नहीं काटी एक्सेप्ट it be सिवाय इसके that in such a humour कि ऐसी ह्यूमर होता है मनः स्थिति। तो ऐसी मनः स्थिति में मैं हूँ as I am now in जिसमें कि मैं हूँ। यानी मेरी कोमलता, मेरे व्यवहार की सौम्यता जो कि अपनी माँ के आंसुओं को देख देख कर मेरे अंदर पैदा हुई है, उससे मुझे कोई लाभ नहीं हुआ, बल्कि मैं एक ऐसी मनस्थिति में आ गया हूँ जैसी कि आज हूँ। दुख की मन स्थिति में मैं आ गया हूँ। I can the better indulge myself I can the better मैं बेहतर तरीके से इंडल्ज का मतलब होता है व्यस्त करना। My self अपने आप को in the softness softness means सुकोमलता of humanity मानवता की। एंड एंजॉय और मैं आनंद ले सकता हूँ that sweet anxiety उस मधुर चिंता का विच एराइजेस जो कि पैदा होती है फ्रॉम the memory memory स्मृति से ऑफ़ पास्ट एफ्लिक्शंस अतीत के दुखों की, अतीत के दुखों की स्मृति से जो चिंता पैदा होती है, मैं उसका आनंद ले सकता हूँ। वी हम दैट आर वेरी ओल्ड जो बहुत वयस्क हो चुके हैं, बहुत बूढ़े हो चुके हैं are better able to remember things ज़्यादा समर्थ होते हैं बेटर एबल ज़्यादा समर्थ होते हैं टू रिमेम्बर याद करने में थिंग्स चीज़ों को या घटनाओं को विच बिफेल अस जो हमारे ऊपर घटित हुई थी इन आर डिस्टेंट यूथ हमारे दूरस्थ युवावस्था में डिस्टेंस जो पीछे रह गई, बहुत दूर रह गई यूथ युवावस्था में।
Then अपेक्षाकृत the passage of the later days बाद के दिनों के दौरान, यानी युवावस्था में या फिर किशोरावस्था में या फिर बचपन में हमारे साथ जो घटनाएँ घटित होती हैं वो हमें बेहतर याद रहती हैं बजाय बाद में घटित होने वाली घटनाओं के। आपको भी याद होगा कि बचपन में जो कुछ हुआ था आपको एज it is याद रहता है, वो तस्वीरें दिमाग में छप जाती हैं और ज्यों की त्यों याद रहती हैं, और बाद वाली जो घटनाएँ हैं वो कम याद रहती हैं। फॉर दिस रीजन, इसी वजह से इट इज़ ये है दैट द कंपेनियंस ऑफ के कंपेनियंस मीन्स साथी, दैट द कंपेनियंस के साथी of my strong and vigorous years, मेरी स्ट्रॉन्ग ताकतवर विगरस ऊर्जा से भरी हुई वर्षों के जो साथी हैं, प्रेजेंट देमसेल्व्स यानी उपस्थित हो जाते हैं, मोर इमीडिएटली बहुत जल्दी ही, टू मी मेरे सामने, in this office of sorrow दुख के इन पलों में। Untimely and unhappy deaths, untimely असामयिक, एंड अनहैप्पी और दुखद, डेथ्स मृत्यु, असामयिक और दुखद मृत्यु आर होती है what we are most apt to lament, जिन पर हम सर्वाधिक लेमेंट विलाप करते हैं। एप्ट का मतलब होता है उपयुक्त, तो वो जो मृत्यु है वो सर्वाधिक उपयुक्त होती हैं विलाप करने के लिए, जो मृत्यु असामयिक होती है और दुखद होती है। So little are we able to make it indifferent. So little इतना कम, आर वी एबल हम समर्थ होते हैं, टू मेक इट इनडिफरेंट उदासीन होने में, व्हेन अ थिंग हैपेंस जब एक चीज होती है या एक घटना होती है, दो we know यद्यपि हम जानते हैं, इट मस्ट हैपन कि ये तो होनी ही है, किसी की भी मृत्यु हम जानते हैं कि होनी ही है, लेकिन जब होती है तो हम इनडिफरेंट नहीं हो पाते, हम उदासीन नहीं हो पाते। सभी के बारे में हम जानते हैं कि आया है सो जाएगा, अमर न जग में कोई, यानी जन्मा है वो मृत्यु को प्राप्त होगा, हम जानते हैं, लेकिन जब मृत्यु होती है तो हम इनडिफरेंट नहीं रह पाते, उदासीन नहीं रह पाते। दस इस प्रकार we grown, हम ग्रोन आहें भरते हैं, दुख मनाते हैं, दुखी होते हैं, अंडर लाइफ जीवन में, अपने जीवन में हम दुखी होते हैं। एंड बीवेल और रोते हैं दोज उनके लिए who are relieved from it जो इससे मुक्ति पा चुके हैं। यानी जीवन क्या है? जीवन दुखों से भरा हुआ है और हम स्वयं अपने जीवन में कष्ट उठा रहे होते हैं और उनके लिए रो रहे होते हैं जो रिलीव हो चुके हैं, जो कि इससे राहत पा चुके हैं, जो इस जीवन को त्याग चुके हैं, उनके लिए हम रोते हैं। एवरी ऑब्जेक्ट, हर वस्तु दैट जो रिटर्न्स वापस आती है टू our imagination हमारी कल्पना में रेजेस पैदा करती है डिफरेंट पैशंस भिन्न भावनाएँ। अकॉर्डिंग टू अकॉर्डिंग टू अनुसार the circumstances उन परिस्थितियों के ऑफ their departure जो कि उनकी विदाई की थी। यानी हर वस्तु अलग भावना पैदा करती है हमारी कल्पना में अपनी विदाई की परिस्थितियों के अनुसार। Who can have lived in an army कौन है ऐसा व्यक्ति जो कि आर्मी में यानी सेना में रहा हो? And in a serious hour और एक गंभीर समय में। रिफ्लेक्ट अपॉन उसने विचार न किया हो। द अभी यहाँ पर ना कहीं नहीं आया है, लेकिन आगे जो पूरा सेंटेंस है, क्योंकि ये जो सेंटेंस का स्ट्रक्चर है वो इस तरीके का है कि आप प्रारंभ से पढ़ेंगे तो ये आपको अभी पॉजिटिव लग रहा है, अभी इसमें नेगेटिव कहीं आया नहीं है, लेकिन इसका सेंस अभी नेगेटिव निकलेगा। तो who can have lived in an army, जो ऐसा व्यक्ति कौन सा है जो कि आर्मी में रहा हो, सेना में रहा हो, और in a and in a serious hour reflect upon, और उसने गंभीर क्षणों में रिफ्लेक्ट मीन्स विचार करना, विचार ना किया हो। The many gay and agreeable man, the many बहुत सारे, गे मतलब प्रसन्न चित्र, खुश रहने वाले, एंड एग्रीएबल मैन और पसंदीदा लोग, that might long have flourished जो कि बहुत लंबे समय तक फलते फूलते, फ्लरिश का मतलब फलना फूलना, बहुत लंबे समय तक फलते फूलते, in the hours of peace शांति के क्षणों में, शांति के समय में, and not join with the imprecations of, और देखिए आ गया ना नॉट, और not join जो शामिल ना हुआ हो, ज्वाइन मीन्स शामिल होना, और जो शामिल ना हुआ हो विद the imprecations, imprecations होती हैं गालियां, गालियों में यानी गालियां देने में शामिल ना हुआ हो, ऑफ the fatherless, fatherless उन अनाथ लोगों के, यानी जिनके पिता लोग मर गए, यानी पिता लोग जिनके आर्मी में थे और मर गए, तो उन फादरलेस बिना पिता के, एंड विडोज तो जो अनाथ बच्चे हैं बिना पिता के, अनाथ बच्चों की और उन विधवाओं की गालियों में, इम्प्रिकेशंस गालियां में शामिल ना रहा हो, ऑन the tyrant, और वो गालियां किसे दी जा रही हैं? उस टायरेंट तानाशाह को, टू हुज एम्बिशंस जिसकी महत्वाकांक्षा की, दे फेल सेक्रीफाइस वो भेंट चढ़ गए, यानी जो सैनिक लोग किसी तानाशाह की महत्वाकांक्षा की भेंट चढ़ गए, उनके बच्चों के द्वारा, उनकी विधवाओं के द्वारा जो गालियां दी जा रही हैं उनमें कौन शामिल नहीं होगा। यानी एक ऐसा व्यक्ति जो आर्मी में रहा हो तो वो क्या उनके साथ शामिल नहीं होगा, उन अनाथ बच्चों के साथ, उन विधवाओं के साथ जिनके पति या जिनके पिता किसी तानाशाह की महत्वाकांक्षा की भेंट चढ़ गए। बट गैलेंट मैन, लेकिन गैलेंट का मतलब होता है बहादुर, बहादुर लोग, who are cut off by the sword, जो कि तलवार के द्वारा काट दिए जाते हैं, मूव रादर आर वेनरेशन, वो हमारे मूव मीन्स पैदा करते हैं, आर वेनरेशन हमारे अंदर सम्मान की भावना, देन आर पिटी बजाय हमारे अंदर दया की भावना पैदा करने के। एंड we gather relief, और हम रिलीफ मीन्स सांत्वना प्राप्त करते हैं, एनफ पर्याप्त, फ्रॉम their own contempt उनकी स्वयं की नफरत से, ऑफ डेथ मृत्यु के प्रति। वो तो खुद ही मृत्यु से नफरत करते हैं, खुद ही मृत्यु का तिरस्कार करते हैं जो बहादुर लोग होते हैं। To make that no evil, कि उसमें कोई बुराई नहीं दिखाई देती, which was approached जिसकी तरफ जाया गया था, विद सो मच चीयरफुलनेस इतनी प्रसन्नता से, एंड अटेंडेड विद और जिसका सामना किया गया था, सो मच ऑनर इतने ज़्यादा सम्मान से। बट when we turn लेकिन जब हम मोड़ते हैं, आर थॉट्स अपने विचारों को, from the great parts of life जीवन के महान अंशों से, ऑन सच अकेजन्स ऐसे अवसरों पर, एंड इंस्टेड ऑफ लेमेंटिंग और विलाप करने की बजाय दोज उनके ऊपर who stood ready जो कि तैयार खड़े थे to give death to those उनको मृत्यु देने के लिए फ्रॉम हुम जिनसे के they had the fortune to receive it उनका भाग्य था मृत्यु को प्राप्त करना। यानी दूसरी तरफ भी सैनिक थे, इधर भी सैनिक थे, तो इधर वाले सैनिक उधर वाले सैनिकों को मृत्यु देने के लिए तैयार खड़े थे, क्योंकि उनसे मृत्यु प्राप्त करना फिर उनका भाग्य होता। Whom they had the fortune to receive it. I say, मैं कहता हूँ, when we let our thoughts wander, wander means भटकना, जब हम अपने विचारों को भटकने देते हैं, फ्रॉम सच नोबल ऑब्जेक्ट्स, ऐसे श्रेष्ठ वस्तुओं से, ऐसी श्रेष्ठ घटनाओं से, एंड कंसीडर, और विचार करते हैं, द हैवक, हैवक मीन्स तूफान, उस तूफान के बारे में, विच इज मेड, जो कि पैदा किया जाता है, among the tender and the innocent. Tender means नाजुक और मासूमों के बीच, पिटी एंटर्स, दया प्रवेश करती है, विद एन अनमिक्स्ड सॉफ्टनेस, अमिश्रित कोमलता के साथ, एंड पजेसेस, और अधिकार जमा लेती है, ऑल आर सोल्स, हमारी सारी आत्माओं पर, एट वंस, तुरंत। हियर, यहाँ, वर देयर वर्ड्स, यदि शब्द होते, टू एक्सप्रेस, अभिव्यक्त, अभिव्यक्त करने के लिए, सच सेंटिमेंट्स, ऐसी भावनाओं को, विद प्रॉपर टेंडरनेस, प्रॉपर उचित, टेंडरनेस सुकोमलता के साथ। यदि शब्द होते ऐसी भावनाओं को उचित सुकोमलता के साथ अभिव्यक्त करने के लिए, आई शुड रिकॉर्ड, तो मैं संजोकर रख लेता, रिकॉर्ड संजोकर रख लेता, द ब्यूटी, सौंदर्य को, द इनोसेंस, मासूमियत को, एंड अनटाइमली डेथ, और असामयिक मृत्यु को, ऑफ द फर्स्ट ऑब्जेक्ट, उस पहली चीज के, my eyes ever beheld with love, जो मेरी आँखों ने कभी प्यार से देखा, उस चीज़ की खूबसूरती को, उसकी मासूमियत को मैं संजो कर रख लेता, जिसको पहली बार मेरी आँखों ने प्यार से देखा था। द ब्यूटियस वर्जन, वो खूबसूरत कुमारी कन्या, How ignorantly did she charm how ignorantly कितनी मासूमियत से इग्नोरेंट मतलब उसे पता ही नहीं होता था, कितनी मासूमियत से did she charm वो दूसरों को आकर्षित कर लेती थी। How carelessly कितनी बेपरवाही से। एक्सेल एक्सेल का मतलब होता है दूसरों से श्रेष्ठ होना, दूसरों को पीछे छोड़ देना। कितनी बेपरवाही से वो दूसरों को पीछे छोड़ देती थी, किसमें? खूबसूरती में। ओ डेथ, अरे मृत्यु, दाव हेस्ट राइट, तुम्हारा हक बनता है। टू the bold, बहादुर लोगों पर, टू the ambitious, महत्वाकांक्षी लोगों पर, टू the high, ऊँचे लोगों पर, बड़े लोगों पर, to the and to the haughty, और घमंडी लोगों पर। बट why this cruelty, लेकिन ये निर्दयता क्यों? टू the humble, विनम्र लोगों के प्रति, टू the meek, कमजोर लोगों के प्रति, टू the अनडिसर्निंग, मासूम लोगों के प्रति, टू the thoughtless, विचारहीन लोगों के प्रति, मतलब जो ज़्यादा सोचते ही नहीं उन लोगों के प्रति ऐसी निर्दयता क्यों? नॉर एज, ना तो अवस्था, नॉर बिजनेस, ना व्यापार, नॉर डिस्ट्रेस, ना ही दुख, can erase, मिटा सकता है। यानी चाहे कितना ही समय बीत जाए, चाहे हम कितना भी काम कर लें, कितने भी और दुख हमारे सामने आ जाएं, लेकिन उनमें से कोई भी can erase, erase means मिटाना, नहीं मिटा सकता। The dear image, उस प्यारी सी छवि को, फ्रॉम my imagination, मेरी कल्पना से। इन द सेम वीक, उसी सप्ताह, I saw हर, मैंने उसको देखा था, dressed for a ball, dressed पोशाक पहने हुए, फॉर अ बॉल, एक बॉल डांस पार्टी के लिए, एंड इन अ श्राउड, और एक कफन में। यानी एक ही सप्ताह में मैंने उसको पार्टी के कपड़े पहने हुए भी देखा और कफन ओढ़े हुए भी देखा। How ill did the habit of death become, कितनी बुरी आदत है मृत्यु की। How ill, कितनी बुरी, did the habit of death मृत्यु की आदत बिकम बन गई है। The pretty the pretty trifler कितनी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ट्रिफलर तुच्छ, तुच्छता से भरी हुई आदत हो गई है मृत्यु की। I still behold मैं अभी भी देखता हूँ the smiling अर्थ मुस्कुराती हुई मिट्टी को a large train of disasters एक लंबी श्रृंखला डिजास्टर्स दुखों की were coming on to my memory मेरी स्मृति में आती जा रही थी। एक लंबी श्रृंखला दुखों की मेरी स्मृति में आती जा रही थी। When my servant जब मेरे नौकर ने नॉक्ड खटखटाया एट my closet मेरे कमरे पर क्लोजेट डोर मेरे कमरे के दरवाजे पर एंड इंटरप्टेड और बीच में रोक दिया। इंटरप्टेड मी मुझे बीच में रोक दिया विद अ लेटर एक पत्र के साथ। अटेंडेड विद जिसके साथ रखा हुआ था अ हैम्पर एक उपहार ऑफ़ वाइन मदिरा का। ऑफ़ the same sort उसी प्रकार की मदिरा दैट जो के which is to be put जो के रखी जानी थी टू सेल बिक्री के लिए ऑन थर्सडे नेक्स्ट अगले गुरुवार को एट गैरावेज कॉफ़ी हाउस गैरावे के कॉफ़ी हाउस में। Upon the receipt of it इसको प्राप्त करने पर I sent for sent for means मैंने बुला भेजा, बुला लिया थ्री ऑफ़ my friends अपने तीन दोस्तों को। वी आर सो इंटीमेट हम इतने घनिष्ठ हैं दैट वी कैन बी कि हम हो सकते हैं कंपनी मतलब हम साथ दे सकते हैं, साथ हो सकते हैं in whatever state of mind किसी भी स्टेट ऑफ़ माइंड मन स्थिति में, किसी भी मन स्थिति में वी मीट हम मिलें। एंड कैन एंटरटेन और हम मनोरंजन कर सकते हैं ईच अदर एक दूसरे का विदाउट एक्सपेक्टिंग बिना उम्मीद किए ऑलवेज हमेशा टू एंटरटेन टू रिजॉइस आनंद लेने का।
The wine we found, मदिरा हमको लगी टू बी जेनरस, उदार एंड वार्मिंग और गर्माहट देने वाली। But with such a heat, लेकिन ऐसी गर्माहट के साथ एज मूव्ड अस, जिसने जगाया हमारे अंदर rather to be cheerful than frolicsome, हमारे अंदर प्रसन्नता जगाई बजाय फ्रोलिक्सम मीन्स उच्छृंखलता, हमें उच्छृंखल बनाने की बजाय उसने हमको प्रसन्न बनाया। इट रिवाइव्ड, रिवाइव मीन्स पुनर्जीवित करना, इसने पुनर्जीवित कर दिया द स्पिरिट्स, हमारी भावनाओं को, दिस विदाउट बिना फायरिंग द ब्लड, हमारे खून में आग लगाए, हमारे खून में आग लगाए बिना इसने हमारी भावनाओं को पुनर्जीवित कर दिया। वी कमेंडेड इट, हमने इसकी तारीफ की until two of the clock, दो बजे तक, दिस मॉर्निंग, आज सुबह। And having today met a little before dinner, और आज डिनर से थोड़ा पहले मिलने पर वी फाउंड, हमने पाया दैट के दो यद्यपि वी ड्रिंक, हमने पिया था टू बॉटल्स अ मैन, एक व्यक्ति ने दो बोतलें, we had much more reason, हमारे पास काफ़ी तर्क था टू रिकलेक्ट, याद रखने का, देन फॉरगेट, बजाय भूल जाने के, व्हाट हैड पास्ड, कि क्या हुआ था द नाइट बिफोर, पिछली रात को। इसके साथ ही ये निबंध समाप्त होता है। धन्यवाद।